नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक आपका ABHISHEK Tutorial पे स्वागत करता हूं। आज हम लोग Chemistry का पार्ट 17 देखेंगे, लेकिन उससे पहले आप लोगों से एक बात बताना चाहता हूं कि जो आपका पार्ट 17 हो रहा है, अब तक आपके पार्ट 16 हो गए हैं। अगर आपने नहीं देखे हैं तो आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा, वहां से देख सकते हैं, सारे subject वहां पर मिल जाएंगे। और जैसे मैं पार्ट 20 खत्म करूँगा, ठीक है, पार्ट 20 तक मैं Chemistry को ले जाऊँगा, पार्ट 20 खत्म करूँगा Objective और सब्जेक्टिव मिलाकर, तो आपका यहाँ पर मैं क्यूज शुरू कर दूंगा Chemistry का। तो कौन-कौन चाहते हैं कि Chemistry का क्यूज शुरू किया जाए Objective का, जो मैं वीडियो कराया हूँ उसी से क्वेश्चन होंगे। तो अगर चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप लोग यस ज़रूर टाइप करें। तो अगर आप टाइप कर दीजिएगा यस, तो शाम के छः बजे से मैं क्यूज शुरू कर दूंगा और वो डेली क्यूज होगा, ठीक है। तो देखता हूँ कितने लोग यहाँ पे तैयार हैं। तो आइए आज की क्लास शुरू करते हैं। मोलरता को व्यक्त किया जाता है, मोलरता को व्यक्त किया जाता है किसके द्वारा? तो इसका राइट आंसर है मोल पर लीटर, मोल पर लीटर के द्वारा। Molarity is expressed in mole per litre. Next question है, which of the following is ionic solid. यहाँ पे आयनिक ठोस क्या है, ठीक है, इनमें से कौन है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, क्रोमियम का अयस्क क्या है? क्रोमियम का अयस्क, ओर ऑफ क्रोमियम इज, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number A, A P C R two O four. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। सबसे शक्तिशाली अवकारक क्या है? The strongest reducing agent is, सबसे शक्तिशाली अवकारक क्या है? तो इसका राइट आंसर यहाँ पे हम लोग देखेंगे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर, यहाँ से हम लोग देखेंगे ऑप्शन नंबर जो होगा वो इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। पहला संक्रमण श्रेणी में कितने तत्व हैं? How many elements are present in first transition series? तो राइट आंसर इज 10। नेक्स्ट है, gun metal is, gun metal is, gun metal में क्या क्या शामिल होते हैं? तो इसका राइट आंसर है कॉपर, एसएन और जेडन, ठीक है। नेक्स्ट है, कार्बन टेट्राक्लोराइड का सही व्यावसायिक नाम क्या है? ऑप्शन नंबर, क्वेश्चन नंबर 7 का राइट आंसर है आपका पायरिन, पायरिन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कौन इसमें जो है वो आपका रेफ्रिजरेंट है, कौन इसमें शीतलक है, शीतलक की तरह व्यवहार किया जाता है? तो इसका राइट आंसर है option number D, C F two C L two. Next है आपका क्वेश्चन नंबर 9, निम्नलिखित में कौन सबसे प्रबल लुईस एसिड है? Which one of the following is the strongest Lewis acid? The right answer is option number D, option number D इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत अपघट्य का उदाहरण बताएं। विद्युत अपघट्य का उदाहरण, an example of electrolyte is, तो इसका राइट आंसर यहाँ पे हम लोग देखेंगे, राइट आंसर हो जाएगा।
तो आप लोग अगर पूरी वीडियो ध्यान से देख रहे हो तो मैं मेरी बात ये ध्यान से सुन रहे होगे। यहाँ पे मैं बताना चाह रहा हूँ कि अगर वीडियो डिलीट हो जाती है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और घंटी बजा देना, ठीक है। और उसके बाद क्या करना, नीचे WhatsApp Group का लिंक दिया जा रहा है वो ज़रूर से ज्वाइन कर लेना। 9 ग्रुप हो चुका है और मैं WhatsApp Group नंबर 10 और 11 दे रहा हूँ। जो ज्वाइन कर लिए हो वो वापस ज्वाइन नहीं करना, जो दूसरे ग्रुप में हो वो रिपीट से ज्वाइन नहीं करना, क्योंकि ज्वाइन किस लिए करवा रहा हूँ, क्योंकि उसका मेन एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद आपको देखने को मिलेगा जब आपका एग्ज़ाम शुरू होगा। हालांकि डेट आगे पीछे हो सकता है एग्ज़ाम का, लेकिन जब भी आपका एग्ज़ाम होगा उस टाइम आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा अगर आप चैनल को सब्सक्राइब किए हुए रहोगे और घंटी बजाए हुए रहोगे, क्योंकि हो सकता है व्हाट्सएप पे मैसेज नहीं जाए, तो दोनों काम कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी भी दबा देना और नीचे WhatsApp Group है वो भी जल्दी से ज्वाइन कर लेना। और अपने दोस्तों को ये बता दो, क्योंकि एग्ज़ाम टाइम उतना टाइम नहीं मिल पाता है कि सभी को वीडियो बना के मैं इन्फॉर्मेशन दे पाऊँ, और वीडियो बना के इन्फॉर्मेशन देने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है कि वीडियो अदर यूट्यूबर भी देख लेते हैं, है ना। तो इससे मैं बीच में ये नोटिस दे रहा हूँ, तो अगर आप लोग सुन रहे होंगे तो ध्यान से, और जो लोग आर्ट्स वाले हैं, कॉमर्स वाले हैं, उन्हें ही बता दें कि जल्द ही उन लोगों का भी क्लास शुरू होने वाला है, आर्ट्स का भी, ऑल सब्जेक्ट का, हिंदी English तो पहले ही चल रहा है और कॉमर्स का भी शुरू होने वाला है। तो बस आप जो है सभी को बता दें, और नीचे आपके जो भी फ्रेंड है, जहाँ भी आप लोग क्लास कर रहे हैं वहाँ वीडियो शेयर कर दीजिए। और प्लेलिस्ट में अगर पूरी क्लास नहीं देखे हैं अभी तक तो जाकर वो क्लास भी देख लीजिए। बहुत सारे क्लास जो हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये 17 पार्ट है, अब तक जितने भी पार्ट हुए हैं सभी पार्ट ज़रूर से ज़रूर देखें आप लोग, एग्ज़ाम में बिल्कुल आएंगे। और ज़्यादा चाहते हैं कि और ज़्यादा तैयारी करें, खुद को और ज़्यादा सेफ रखें, तो आप क्वेश्चन बैंक भी लगा सकते हो प्रीवियस 5 इयर्स का। जो क्वेश्चन बैंक है, हिंदी वाले Hindi Medium में लगाएंगे और English Medium वाले English Medium में लगा लेंगे। क्वेश्चन बैंक किसी भी पब्लिकेशन का ले सकते हो, उसमें कोई टेंशन नहीं है, सारे क्वेश्चन बैंक सही होते हैं, बस उसमें आंसर थोड़ा डिफर होता है। तो आंसर आप जो वीडियो दी जा रही है उससे भी ले सकते हो, या आपके नोट्स हैं आपके टीचर्स के द्वारा लिखाए गए हैं तो वहाँ से भी आप आंसर ले सकते हो, या क्वेश्चन बैंक में आपको लग रहा है कि आंसर सही है, ऑथेंटिक है, तो आप वहाँ से भी याद कर सकते हो। तो क्वेश्चन बैंक भी कर लेना ताकि आपके मार्क्स जो हैं वो 90 एबव भी जा सकते हैं, ठीक है ना। तो बस आप लोग जितना ज़्यादा पढ़ सको उतना ज़्यादा पढ़िए। आगे की क्लास यहाँ पे शुरू कर। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सोडियम एसीटेट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसमें अधिकतम अयुग्मित डी इलेक्ट्रॉन है? Which of the following has maximum number of unpaired d electrons? The right answer यहाँ पे हम लोग देखेंगे क्या होगा, इसका राइट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। नेक्स्ट है, संक्रमण धातु का समान इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा? General electronic configuration of transition metal.
The right answer is option number A, option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में कौन अक्रिस्टीय या बेरबादार ठोस पदार्थ है? Which one of the following is non crystalline और amorphous? Right answer is option number B graphite, option number B graphite.
Doubtnut बच्चों, आप किसी भी सवाल में अटक गए हो या आपसे सॉल्व नहीं हो पा रहा है, बस आपको इस क्वेश्चन का फोटो लेना है, क्वेश्चन को क्रॉप करना है और पाँच सेकंड के अंदर अंदर उस क्वेश्चन का video solution मिल जाएगा। फिर चाहे आपका क्वेश्चन होमवर्क का हो, CBSE, Bihar, UP, Maharashtra, Rajasthan, MP किसी अन्य बोर्ड का हो, चाहे IIT-JEE NEET या क्लास सिक्स से बारहवीं का सवाल हो, इन सब का जवाब डाउटनट ऐप पर या फिर कोई भी subject हो, physics, chemistry, biology, math, science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे आपको डाउटनट पर। साथ ही डाउटनट पर क्लास नौवीं से बारहवीं के बच्चों के लिए चल रही है English और Hindi Medium में Live Classes, यानी आप पूरी पढ़ाई होगी डाउटनट ऐप पर। तीन करोड़ से ज़्यादा बच्चे डाउटनट ऐप पर पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप भी जाइए और डाउटनट ऐप को इंस्टॉल कीजिए।
तो यहाँ पे ऑप्शन के अनुसार इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो पूछा जा रहा है ओर ऑफ एल्युमिनियम इज, तो क्या हो जाएगा? बॉक्साइट हो जाएगा। नेक्स्ट है K four F E C N six है, K four F N C X is A और एन, तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा option number B complex salt, complex salt यानी जटिल लवण, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है आयरन का महत्वपूर्ण अयस्क क्या है? The important ore of iron is, the important ore of iron is hematite, hematite option number B. Next है पृथ्वी की सतह पर सर्वाधिक प्राप्त तत्व है, most abundant metal on the surface of earth is. Right answer यहाँ पे हम लोग देखेंगे, राइट आंसर होगा option number B aluminium. Next है K four F E C N six, अभी ये पढ़ें, में एफ ई की प्रसंकरण क्या है? K four F E C N six में एफ ई की प्रसंकरण क्या है? The hybridization of Fe in K four F E C N six is, तो इसका राइट आंसर यहाँ पे हम लोग देखेंगे, राइट आंसर हो जाएगा option number D, option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है एल्कीन का सामान्य सूत्र क्या है? एल्कीन का सामान्य सूत्र general formula of alkene, general formula of alkene क्या हो जाएगा? C N H two N, general formula of alkene C N H two N. Next है विटामिन सी का, विटामिन सी का नाम क्या है? विटामिन सी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, option number C ascorbic acid, ascorbic acid. Next है एल्केनॉल का सामान्य सूत्र क्या है? एल्केनॉल का सामान्य सूत्र क्या है? तो alkanol, general formula of alkanol, तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा C N H two N plus two O, C N H two N plus two O. Next है विक्टर मेयर परीक्षण नहीं देता है, Victor Mayer's test is not given by.
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number A, C H three whole three C O H. Next है ग्लिसरॉल क्या है? ग्लिसरॉल एक है, glycerol is a. Right answer यहाँ पे हो जाएगा option number D, option number D trihydric alcohol, alcohol, trihydric alcohol. Next है प्राकृतिक रबर बहुलक है किसका है? Natural rubber is a polymer of, तो इसका राइट आंसर है आइसोप्रीन, आइसोप्रीन का ये बहुलक है। ऑप्शन नंबर डी आइसोप्रीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन देख लिए और फिर से वही बोल रहा हूँ कि आपका क्विज शुरू होने वाला है, तो आप लोग क्विज के लिए कमेंट करके नीचे बताएं कि क्विज में कौन-कौन पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, क्योंकि मैक्सिमम पार्ट जो जाएगा वो 20 पार्ट जाएगा इसका। और एक चीज़ और मैं बार-बार बोल रहा हूँ, वीडियो डाउनलोड नहीं कीजिए क्योंकि आज शाम से आप लोग का वीडियो डिलीट होना शुरू हो सकता है। ठीक है, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.